10 standard science 1 7 chapter lenses फोत वीडियो हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं पेज नंबर 89 से continue कर रहे हैं apparent size of an object apparent size of an object की क्या है तो बहुत simple topic है दो object है सपोज यहां पे P1 Q1 P और Q यह दो object है जिनका size सेम है बट एक आखों से दूर है और दूसरा आखों की करीब है तो जो आखों के करीब रहेगा उसका आखों के साथ जो angle है वह जादा बनेगा जिसकी वज़े से जो नजदीक वाला object है बड़ा ही दिखाई देगा और दूर वाला object छोटा दिखाई देगा लेकिन जो आखों के जादा करीब होता है वह बड़ा दिखाई देता है और जो आखों से जितना दूर होता है उतना छोटा दिखाई देता है simple, for understanding अगर हम लोग यहां से मून को देखेंगे तो हमें इक फुटबॉल साइस दिखता है बट रेालिटी मिन का साइज से कहीं गुना जादा बढ़ा है तो फिर भी हमें यहां से वुटल साइज क्यों दिखता है बिस्टिंस की वज़े से ठीक है जो अब्जेक्ट आंखो के करीब होता है जो ऑम砂खों से आखों से जितना ज्यादा करीब होता है उसका आखों के साथ जो एंगल बनता है ठीक है आखों के होरिजॉन के साथ जो एंगल फॉर्म होता है वह बढ़ता जादेगा जितना करीब होगा उतना एंगल बढ़ेगा जितना फार होगा उतना उसका एंगल स्मॉलर होता जाएग दिखो यहां पर यह एंगल अलफय है sujet आंक यह और दूसरा यह जो दूर वाला object फी डैश क्यूझ वाला उसका ऑंगल बीटा विल्फा बड़ा एंगल वि手 स्मॉलर एंगल गड़ा इसलिए है क्योंड़ इसलिए ऑप्जेक्ट पीक्लोजर एंपन ऑब Remo guy 3000 बांगल स्य अल्फा बुला गया है और यह एंगल बीटा है वह ऋपजेक्ट हाइश थी डिख रहे और अंगल बीटा उय। पहई श्हीं को दोनों और पहई क्यूंद समाइश से टो यहां पर वही अंडरस्टाइंडिंग समझाने इन फिगर 7.15 लेकिन आखों से अलग-अलग डिस्टंस पे रखा हुआ है जैसे फिगर में दिखाई दिखाई दे रहे है ऐस दी अंगल अलफा सब्टेंडड़ बाई पीक्यू एड दी आइस लाजर देन अंगल बीटा सब्टेंड़ बाई पीवन क्यू एक दोनों का अलग सब्टेंड़ बाई ऑबजेक्ट ऑफ दी आइस तो लाज्ट पॉइंट बायाट करने वाला है क्या यहां से यहां तक क्या अपारेंट साइज ऑफ एन ऑबजेक्ट डिपेंड़ ऑन दी आइस ठीक है जितना अंगल सब्टेंड होगा उसका साइज उतना बड़ा दीखेग अंगल कम सब्टेंड हो रहा है तो छोटा देखेगा तो इसके लिए मैंने एक एक्जाम्पल दिया कि मून को देख लो और मून को यहां से देख रहे हम लोग से तो हमें मून क्या दिख रहा है साइज ऑफ फुटबॉल या उससे थोड़ा बड़ा लेकिन जैसी हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे रॉकेट बाइस पेस या ऐड़ एरो पलेन एक्सेटरा हम जैसे जैसे मून को नजदीक से देखेंगे हमें मून बड़ा दिखाई देता जाएगा क्यों बड़ा दिखाई दे रहा है क्योंकि एंगल बढ़ रहा है और यह घर पे भी कर सकते हो द reason is this angle all right so यह अब्जेक्टिव में पूछते हैं इस questions यह डिफाइंड वगेरा में नहीं आता है बट इट इट कंस वर विट फॉर अब्जेक्टिव में आता है क्या रहेगा अपरेंट अब्जेक्टिव में रहेगा एंगल सब्टेंड बाइधी ऑब्जेक्ट ऑन दियाइज फिर कुछ और ऐसे बिकॉस दो पॉइंट कभी याद नहीं रहते और एक्स्ट्रा लिखना बेटर होता है कम लिखने से इसलिए मैं हमेशा सज़ेस्ट करता हूं कि चार पॉइंट करो एटलीस देरा फाइफ पॉइंट फोर कर लो इसे सब जगा पर यूज होता है इवन सीडी प्लेयर्ज में भी कॉन्केव लेंट करना है यूज होता है इसे सब जगा पर यूज होता है इवन सी डी प्लियー में भी कॉन्केव लेंस यूज होता है सी डी प्लिय तो सारे इसमें डीवीन मिलते हैं तो City लडीवीडी प्लेएर की तरह होता है इस इंस्ट्रॉमेंट उसे लेजर लाइट फॉर प्रॉपर वर्किंड ओफ इस इक्विपमेंट। कॉनकेव लैंज यूजे में गाचल लाइट के लिए क्या चाहिए एकॉनके व्लेंज second the people indoor दर्वाजे में ढर्वाजे के सेंटर में आज कल भी लगता कामड़ाने लगने लग मेडल में जिससे बाहर की चीज़ों के या बाहर के आदमी जो भी बाहर नौक कर रहा है उसे देखा जा सकता है दपीप होल इन डॉर देर इसे स्मॉल सेफ्टी डिवाइस विच हेल्पस तु सी अ लाज एरिया उटसाइड दूर दिस यूज इस वन और सेफ्टी डिवाइस है जो दर्वाजे में लगता है जिसके घर के अंदर से बाहर का एक बड़ा सा एरिया देख सकते हैं और यह सेफ्टी के लिए और इसमें एक या एक से सा चशमा लगता है ठीक है स्पेक्टेकल इस यूज इन स्पेक्टेकल टू करेक्ट निया साइटेडनेस मतलब नजदीक का दिखाई देता है दूर का दिखाई नहीं देता ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन सा चश्मा पिना जाता है कॉन के लेंस का थर्ड बहुत इजी है सबको यादी रहेगा चश्मा स्पेक्टेकल फोथ टॉच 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 जो टॉच मतलब जो लाइट अंधेरे में यूज होती है ठीक है टॉच कॉनकेव लेंस इस यूज तो स्प्रेड वाइडली दा लाइट प्रेडूस बाइ स्मॉल बल्ब इंसाइड टॉच टॉच के अंधर जो छोटे सी बल्ब से लाइट प्रेडूज होती है उसको दूर तक रोलं कि यूज होता है लस्ट कैमेरा как टेलिसकोप और कहां इंस्थे सारे उन्से आप से लिए लेकिन और अच्छे कालिटी के इमेज के आगे माइक्रोप टेलिसकोप में देहेंगे आपीस और अब्जिक्टि यूज्स लेंस तो kशेथ कन्वेक्स लेंस प्रिडिवाइब्ड्रून के दूखसे लिंगणि समॉल फोकल लेंज प्रेड्यूज वर्चुल इरेक्ट एंड बिगस्ट इमेज एक कॉन्वेक्स लेंज चो छोटे फोकल लेंज की हो उससे वर्चुल वर्चुल याने सेम साइड पे इरेक्ट और बिगर इमेज में बनता है ऑफ एन ऑब्जेक्ट शोन इंद एस विगर में देख सकते ह ओब्जरवर यहाँ से देख रहा है औब्जेक्ट साइड बनेगा इमेज तो ये अब्जेक्ट साइड और इमेज बिघृद इंद ही है इसके लिए वर्चुल अगर औबजेक्ट यहां ओता और इमेज यह फोंम हता तो इमेज को रियल इमेज कहते है this is virtual इमेज हो फ़ीक हम होत Kingdom कि मतलब image सीधाइ कि मैं फिर या साइस का से मओ और निया थैक deed या कि मार्य घग्रिट साइस को using such microscope ऐसा microscope यूज करके बीस गुना बड़ा इमेज पाया जा सकता है object का इमेज उससे बीस गुना बड़ा इमेज पाया जा सकता अब्जेक का ठीक है दिस आ यूज फॉर वाच रिपारर टेस्टिंग प्रेशियस जेम्स एंड फाइंडिंग दिफेक ठीक है तो यह जाने माइक्रों करा जा लाख करते हैं बाकर सब्सक्राइबर सबक्राइब होते हैं मैगनिफाइंड ग्लास कर reviewers या फिर प्रेशियों जूनार या जो भी है यो लोग भी यह यूज कर के quality check करते हैं ठीक है precious चीज होगी और finding the defect या उसमें जो भी defect है वो ढूंड़ना और कॉंड़ना और कहां यूज होता है Convex Lens compound microscope में भी यूज़ता है ठीक है तो यह compound microscope है compound microscope देखो school में देखा ऊगा compound microscope उसका कुछ मैं आपको देखो compound microscope ऐसा दिखाए देता है इस इस compound microscope एक और इमेज इक compound microscope का। compound microscope पहले कभी ते स्कूल लैब में होगा। नाइन्थ में देखा होगा। एक्सेट्रा। this is compound microscope, तो compound microscope में दो lens लगई होती है, एक यहां पर जहांसे अम लोग देखते हैं this is called do I piece, और एक यह लेंस होती है जो object के करीब होती ही इसको कहते है अबजेक्टिवज ठीक है compound microscope में दो लेंस होती है एक आखों के पास इसको eyepiece कहते है इसको eyepiece कहते है और यहां पे lens यहां पे जो lens लगी है इसके नीचे slide दाल कर अबजेक्ट को देखा जाता है अबजेक्ट है इसको objectives कहते हैं कियोंकि यह object के पास होती है और यहां स्य अधेर आयख तच करके मतलब आखों को यहां रखके देखा जाता है। सो दिस यह पिसाइपीपह यहां से यहां पर आग को करीब ला कर देखा जाये देखते है System से objective कहते हैं क्योंकि object के पास होता है ठीक है अब यह diagram compound microscope का textbook में ऐसे form में है तो इस is compound microscope यहां पर हमारी आखे रहेगी हम यहां से देखेंगे तो इस आइपीस और यह वाली lens object के पास होगी यहां पर object होगा इस अबजेक्टिव आइपीस दो यहां रखो compound microscope में आईपीस बड़ा होता है औबजेक्टिव स्मॉलर रहता है आईपीस लेंस दोनों convex lens रहती है बोद दे लेंस हां convex lens देखो simple microscope में एक ही लेंस होती है वह convex lens होती है compound microscope में दो लेंस होती है आईपीस और objectives और दोनों convex lens होती है आईपीस बड़े साइज का होता है objective स्मॉलर साइज का होता है ठीक है और दिस इस टेलिसकोप टेलिसकोप में भी दो लेंस होती है दोनों convex lens होती है बट आईपीस मॉलर होता है आईपीस का diameter जाधा होता है ठीक है टैलेसकोप में जहां पर आखों से देखा जाता है वो लेंच smile साइस की होती है और जो आगे वाली लेंस है वो बड़े साइ wreckage की होती है कि हए ठीक है इसका diameter कम होता है इसका diameter जाधा इस आधा आपीज इस ओफ स्मॉलर डामेटर देन आपजेक्टिवेश इन टेलेसकोप इन रिफ्रेक्टिंग टेलेसकोप टेलेसकोप दो टाइप के होते हैं वह हम लोग देखें गया ठीकर बट जनरली ट्वीशकोप में दो लेंस होती है स्मॉलर साइज देन स्मॉलर डाइमेटर आइपीज स्मॉलर देन डाइमेटर ओब जेक्टिव और इसका आपोजिट डिस्टिंग्यूच में पूछते हैं इसलिए मैं बता रहा हूं ठीक है आएपी आपीज कंपाउड माइक्रोस्कोप इस ऑफ ग्रेटर साइज देन देट ओफ सॉरी डामेटर आइपी लेंस ओफ एप्टिव् डेटर देन देट ओफ दी ऑब्जेक्टिव लेंस ओफ कंपाउड मायक्रो स्कूप ठीक है सिंपल तो डिस्टिंग्यूच में होता है micro organism को या minute object को देखने के लिए blood cells है body cell है etc या फिर bacteria cell है unicellular organism है यह सारी चीज़े compound microscope में देखी जाती है तो लेट लेट देखते है रीड करके क्या होए जूम कर लेते हैं simple microscope is used to observe small size object but minute object like blood cells cell of plant and animal and minute living being like bacteria cannot be magnified sufficiently by simple microscope ठीक है देखो simple microscope छोटी चीज़ों को देखने यूज होता है बट उस एकदम और भी minute चीज़े ठीक है और भी और भी ज्यादा छोटी size की चीज़े जैसे के blood cell plants animal cell या छोटे living organism bacteria यह ज्यादा magnify नहीं होते हैं simple microscope से so compound microscope I used to study this object तो ऐसे object को study करने के लिए क्या use होता है compound microscope याने simple microscope से थोड़ा high high level ठीक है मतलब और ज्यादा इसका magnification magnification और ज्यादा है मतलब यह और ज्यादा magnify कर सकता है यह 20 times कर सकता है तो यह more than 20 times कर सकता है उसको compound microscope is made up of two convex lens compound microscope में दो convex lens होती है objectives and ips एक का नाम है objective एक का नाम है the objective has smaller cross section and smaller focal length जो objective है उसका size याने smaller cross section smaller है देखो objective का objective lens का cross section स्मॉलर है उसकी वज़े से उसका focal length भी smaller है डाइपी जैस बीगर cross section its focal length is also larger than that of the objective higher magnification can be obtained by combined effect of the two lens और यह दोनों लेंस याने objectives और आइपी को combine करने पर higher magnification यह बहुत जादा जादा magnification पाया जा सकता है और राइट नेक्स्ट एस शोन इन figure 7.17 the magnification occurs in two stage जैसा कि figure में दिया है मैं भी figure बताऊंगा इसमें magnification दो stage में मतलब दो steps में होता है the image form by the first lens act as an object for the second lens देखो first lens जो image form हो रहा है first lens यह first lens है यह object है तो object का जो image form हो रहा है first lens है यहां पर यह object है और इसका image यहां form होँआ inverted reality यह second lens के लिए object है कि कि के इसका real object यह है इसका image यह वाली lens के लिए object का का काम करता है और यह वाली lens का image फिर यहां बनता है एक magnified image बनता है object real में यह है उसका एक image tube के अंदर फॉर्म होगा देखो यह metal की tube में रहती है पूरी lens metallic tube में होती है तो object का image form हुआ और यह image eye piece के लिए object का काम करेगा और eye piece का इमेज form होगा जो बहुत magnified रहेगा ठीक है यहाँ पर भी image रियल और इन्वेर्टेड आएगा ये वाला इमेज ये वाले लेंस के लिए ये रियल और इन्वेर्टेड फिर्स्ट इमेज ठीक है और याइपिस के लिए ये इमेज wyddविए ND आरेख और अर्वाटोल विर्चल्ब सिंट साइड उव फिश Holo इस मैं नहीं लिखना हैं से इतना हिखना है अब्जेक्ट्रॉफ फॉर्फ्टिंट्रिक्ट आया segundos 1 आप 7 ग्रेख ataई ख्ärख सक्रिस्थ 1 इस व्हाइब और यह सब नहीं लिखना है ज्यादा डीटेल उसमें नहीं है बस इतना ही है दे इमेज फॉर्म बाइब फॉर्स लेंस एक्ट अप्जेक्ट फॉर सेकेंड दे एक्सेज ऑब बोथ लेंथ अलॉंग दी सेम लाइन दोनों लेंस का जो दो एक्सेस कि एक्टेश प्रिंशिपल एक्सेज़ू सेम है रह् 그때 इन पीछ चाइंग दिस्टेंच होता है यह दोनों के बीच में जो distance है वो कम जाधा हो सकता है नेक्स टेलिस्कोप टेलिस्कोप क्या है टेलिस्कोप इस यूज तो सी distance object clearly in the magnified form दूर का object नस्दीक और magnified form में देखने के लिए telescope ठीक है देखो यह छोटे object को बड़ा देखने के लिए compound microscope यह simple microscope छोटे object को बड़ा देखने के लिए microscope और दूर के object को नस्दीक देखने के लिए ठीक है टेलिस्कोप तो यह distinguish का point है टेलिस्कोप इस यूज तो सी distant distant object clearly in a magnified form magnification इसमें भी होता है बड़ दूर का object देखने के लिए ठीलिस्कोप यूज तो observe astronomical sources like the star and the planets are called astronomical telescope ठीक है देखो जो टेलिस्कोप astronomical और object देखने ही यूज होता है जैसे के star और या दूसरे कोई भी planets को star है दूसरे stars को ठीक है या दूसरे planets जैसे जूपिटर है वीनस है एक्सेट्रा मास है तो वो सब देखने के लिए जो यूज होता है या दूसरे stars को देखने यूज होता है उसे कहते है astronomical telescope टेलिसकोप वैसे दो टाइप के रहते हैं reflecting telescope और reflecting टेलिसकोप यह नाम है इसमें दो लेंस होती है और इसमें भी दो लेंस होती है बट दो लेंस के साथ एक मिरर भी रहेगा ठीक है ओल्राइट तो reflecting telescope जिसमें स्रिफ लेंस होगी reflecting telescope जिसमें मिरर और लेंस दो नो रहेगा इन इन बोट ए इमिज ओंवाइद एक और आप्जेक्टो आप्जेक्टील फॉर्ट इस फ्रीचिकेंड भी जादा रहता है और फोकल लेंद भी जादा रहता है कर दूर से आने वाली जादा जादा लाइट उसमें जमाओ टेलिस्कोप ने ठीक है और आई पी इसका डायमीटर यानि एक्रोस सेक्षिन होता है इसका डायमीटर और इसका फोकल लेंद्वों जादा होता है आईपीस से, on the other hand, on the other hand, the size of eyepiece is smaller than its focal length, दुसरी जग, उसी तरह से आईपीस का size, आईपीस का diameter और focal length कम होता है, ठीक है, बोथ the lenses are fitted inside a metallic tube in such a way that the distance between them can be changed, दोनों metallic tube में लगा रहता है, कुछ इस तरीके से के उनका यह जो distance है, इन दोनों के बीच का distance कम जादा हो सकता है, ठीक है, ट्यूब में लगा रहता है, और इसको कम या जादा कर सकते हैं, distance, इसमें भी same चीज होती है, जो light objective से आ रही है, जो object से light आ रही है, उसका image पहले बनेगा, आईपीस के आगे, और फिर आईपीस से, वो magnify होके दिखाई देगा, सपोज कोई दूसरे planet से light आ रही है, उसका image अंदर form होगा, ठीक है, object है, जैसे moon है, moon को देखा जा रहा है, टेलिस्कोप से, तो moon object है, तो image यहां पर form होगा, और फिर वो आईपीस के वाली lens से magnified होगा, तो यह object इसका, यह object का image यहां बनेगा और यह image यह वाली lens के लिए object रहेगा, जैसा के microscope में था, same property, but the principal axis of both the lens are along the same straight line, दोनों का principal axis, same straight line में रहेगा, generally using the same objectives, but different ips, objective same रहेगा, but अलग-अलग IPS, different magnification can be obtained, objective को same रखा जाएगा, objectives को same रखेंगे, but IPS अलग-अलग लगाएगे ताकि अलग-अलग magnification मतलब IPS change करके अलग-अलग magnification पाया जा सकता है, और राइट, next is optical instruments, convex lens है यूज तो तीन यूज थो हमने देख लिए, एक तो simple microscope में use होता है convex lens, एक compound microscope में convex lens use होता है और third use था telescope में भी convex lens यूज होता है, fourth use, convex lens का fourth use है optical instrument में भी convex lens यूज होता है, Convex lens है used in various other optical instruments, like camera, projectors, spectrograph, etc, तो ये सब जगे पर भी, प्रोजेक्टर में कैमरा में स्पेक्टोग्राफ में भी कॉन्वेक्स लेंस यूज़ होता है कैमरा पता ही होगा प्रोजेक्टर भी पता होगा स्पेक्टोग्राफ स्पेक्ट्रम में यूज होता है स्पेक्टोग्राफ स्पेक्ट्रम के लिए स्पेक्ट्रम की जो लाइट को कंवर्ज करने के लिए स्पेक्टोग्राफ ठीक है स्पेक्टोग्रामिक डिवाइस uses spectacles spectacles तो पता है चश्मा ठीक है चश्मे में यूज होता है फासाइटेट नेश याने नजदीक का जिनको नहीं दिखाई देता है बराबर और दूर का प्रॉपर दिखता है उनके लिए कि चश्मा नेक्स्ट इक पर इस पर शिस्टेंस तो सिम्पल समझा देता हूं यह करके देख सकते हैं या फिर दिवाली में देखा होगा दिवाली में वह बर्निंग स्टिक हो क्या क्या सूरी जलाकर अगर आप गोल-गोल घुमाओंगे तो आपको रिंग दिखने लगती है में शुनि जो लाइट है पर बॉरनिंग इसको आफ जला या कोई भी आप अगर बद्ती ले लो ख़ीक है अगर बद्ती ले लो कोई भी लगडी को आप जला और उसको गोल गुमा अगर भिकास गुमा अपको फास गुमा तो उसको point source of light कहते लेकिन अगर उसको fast घुमाया जाया तो circle दिखने लगता है तो circle क्यों दिखता है because of persistence of vision answer में बता रहा हूं एक और example यहां दिया है वो भी देख लेते हैं draw a cage on one side of a cardboard and a bird on the other side hang the cardboard with the help of tread twist the tread and leave it what would you see and why cardboard के एक साइट पर बर्ड बना और एक साइट उसको धागे से लटका गोल गुमाओ आपको बर्ड दिखाई देगा अगर उसको आप गुमा रोटेट करोगे तो बर्ड बीच में एक साइट पर बर्ड एक साइट पर ड्रॉ कुछ भी नहीं प्ले ने फिर भी आपको बर्ड दिखेगा मैं एक और example देता हूं घर में fan है fan on है तो आपको circle दिखता है fan में सिर् है persistence of vision persistence of vision हम लोग जो भी देखते हैं हमारी आखो में उसका इमेज उसका इंप्रेशन 1 16th of second तक के लिए रुख जाता है ठीक है हमने जो भी देखा आखो में 1 16th of second याने एक सेकेंड को 16 पार्ट में डिवाइड किये तो उतने टाइम के लिए 1 16th of second याने 60 upon 16 कर लो यूविल गेट तो उतना मिली सेकेंड तो जो भी अब्जेक्ट हम देखते हैं वो देखो 3.75 मिली सेकेंड के लिए हमारी आखो में उसका इमेज रह जाता है ठीक है तो यहां प इमेज बनाता है उसका इमेज इस इमेज is on the retina as long as the object is in front of us और इमेज कब तक आखों के रहेगा जब तक कि object आखों के सामने है इमेज disappear as soon as the object is taken away और इमेज आखों के सामने से ओजल हो जाएगा जैसी object आखों के सामने से हट गया आखों के सामने से हट गया तो वैसी इमेज नहीं हटता है बलके उसके 116th second के बाद हटता है यानि 116th second तक image retina पे रुका रहता है the sensation on retina persist for a while और यह है जो sensation है जो feeling है जो महसूस करना है यानि जो vision retina का वो persist करता है वो रुखता है ठीक है कुछ वक्त के लिए यानि 116th second के लिए थमा रहता है इस this is called persistence of vision इसे करते हैं persistence of vision what example in day-to-day life can you think about this day-to-day life में इसका कौन सा example देखोगे तो अगरबत्ती को देखा है अगरबत्ती जब उसको गोल-गोल घुमाते हैं मैं अब भी करके दिखा सकता है अगरबत्ती लेक्टे सिर्फ ऐसा राउंड करूंगा या ऐसा स्टिक करूंगा तो भी एक लाइन दीखेगी ठीक है तो दिस इस फैन के त्री ब्लेड नहीं दिखते बलकि एक सर्कल दिखते है और राइट नेक्स तो यह पॉसिस्टेंस और विजन है तो बहुत सिंपल है पॉसिस्टेंस और डे टुडे लाइफ का एक्जैम्पल यह है दिवाली में वह बर्निंग स्टिक या कोई भी बर्निंग स्टिक डेको यह बर्निंग स्टिक है अब यह एक पॉइंट सोजबट लेकिन मैं इसको लफ राइट कर रहा हूं तो वह एक लाइन दिख रहे होगी ठीके यह एक लाइन इसलिए दिख्यरी है पॉसिस्टेंस और विजन की वजह से पॉसिस्टेंस ओफ अब मैं इसमें सखल करके नहीं दिखा सकता हूं रिंग सर्कल में बट में लेफ राइट लेफ राइट करके एक लाइन बता सकता हूं ठीक है तो दिस इस वाल पॉसिस्टेंस ओव विजन ऐसा होता है विकॉस्ट विजन ठीक है सो नेक्स्स विप्रिषिव डिफरेंट कल से पहिछान लेती हमारी में अलग अलग कलर कैसे पता चलते हैं रेड ब्लू है औरे इंज मतलब यह कैसे होता है कलर सक्ष्ट कवाल पैचानता है तो उसके बारे में आ रहा है जून कर लेता हूं या ठीक है the retina in our eyes is made up of many light sensitive cells हमारी आखों में जो retina है वो बहुत सारे light sensitive cells से बना है retina बहुत सारे light sensitive cells से बना है this cells are shaped like rod and like a cone इन cells का shape rod की तरह होता है या cone की तरह होता है ठीक है retina बहुत सारे light sensitive cells से बना है cell rod shape होते हैं या cone shape होते हैं the rod like cells respond to intensity of light and give information about brightness or dimness of the object to the brain इसमें जो rod shape के है cells वो brightness को वो करते है कि light bright है dim है light intensity बताते हैं कि light intensity क्या है का में जादा है light की intensity जादा है मतलब bright light है light की intensity कम है मतलब dim light है ठीक है the conical cells respond to colors and give information about the color of the object to the brain तो rod shape intensity याने brightness डीमनेस का information देते ब्रेन को और अब्जेक्ट के color का information देते ब्रेन को ठीक है object के color का information देते हैं brain को brain brain process all the information receive and we see the actual image of the object और brain सारे information को process करता है और जो object है वहामें वैसा याने red object है तो conical cell brain को signal देंगे के red color blue object है yellow object है तो brain को ऐसा signal जाएगा conical cells से और light beam है bright है उसका signals rod shape cell देंगे ठीक है next यह दोनों type के cells retina में पाए जाते हैं rod like cells respond to faint light also but conical cells do not फिल जो faint light होती है देखो faint light मतलब अच्छा हुआ यह बताने से पहले इतना अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो शेर करो शेर करो वीडियो अपने सारे friends के साथ ठीक है अपने जितने भी तुमारे 10 के दोस्त हैं उनके साथ वीडियो को शेर करो वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन भी प्रेस करो अधूरा काम मत करो बैल आइकन इसके लिए ताकि अगला वीडियो आती नोटिफिकेशन मिले ठीक है और वीडियो और बहुत अच्छा लग रहा है और जाद करती है लेकर को णीकल सेल नहीं कि रिस्पॉंड करती है मतलब डिफेन डिफेन्ट डिफेनर्ट कलर सारे ब्ला की इदिखते हैं सारे घुए सो लाय मोदी है तो छिटेक्ट नहीं होते प्रोपर प्रॉपर है तो प्राइ charisma करते में सेलस उसको थेडिकल असे इसके लिए लि प्रॉपर दिखाई नहीं देते हैं, the conical cells can respond differently to red, green, blue colors, conical cells अलग-अलग तरीक से respond करती है red ko green ko blue colors, when red color falls on eyes the cell responding to red light gets excited more than, when red color falls on eyes the cell responding to red light get excited more than those responding to other colors and we get the sensation of red color ठीके, जब red color fall होता है आखों पे जब लाल कलर आखों के सामने आता है तो जो cells red color light को respond करने वाली होती है वो excited हो जाती है ठीके वो active हो जाती है और इसके लिए हमें red color respond मतलब हमें red color का sensation होता है red color है, feel होता है, some people lack conical cells responding to certain वैसी ही example blue color और green color अलग-अलग colors के लिए जो color की light गिरती है वो वाले excited होते हैं blue के लिए blue color के जो light conical cells है ठीक है etcetera अच्छा कुछ लोगों के अंदर defect होता है problem होती है कुछ लोगों के अंदर conical cells की कमी होती है lack lack मतलब कमी conical cells की कुछ अंदर की कि सबस्कु कमी होती है,á certain color को लेकर मतलब किसी को blue color को इसको color blind भी कहते है, कुछ लोग pra light होते हैं, कुछ लोग green color blind होते हैं, sadly red color blind होते हैं, मतलब उनको red color red नहीं दिखाए देता है black की दिखाए देता है, यहांने अदर कलर्स दिखते हैं लेकिन एक स्पेसिफिक टाइप का कलर की का कमी होती को निकल सेल्स कि ऐसे कि कम रहते हैं जिस की वज़े से इस परसंग धोगों पहचान नहीं पाते और cannot distinguish between different colors या अलग-अलग के बीच में फर्क नहीं कर पाते हैं इस परसंसा सेट टूबी कलर ब्लाइंड ऐसे लोगों को कलर ब्लाइंड कहते हैं अपार्ट फ्रॉम नॉट बिंग एबल तू स्टिंगिउच बिट्में डिफ्रेंट कलर या आई साइट इस नॉमन सिर्फ कलर इफक्त कलर का डिफ्रेंट नहीं बता पाते हैं इसके अलावा उनके आखे एकड़ नॉर्मल होती हैं उन्हें सब कुछ बराबर दिखाई देता है बस कलर का फर्क नहीं पता चलता याने सप अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेर करो लाइक सब्सक्राइब एक्सेटर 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 थैंक यू